बॉलीवुड फोर इंटू फोर में आज आप देखेंगे convict movie को। इस मूवी की कहानी में एक आर्मी सोल्जर को जेल जाते हुए दिखाया जाता है। जब सोल्जर की वाइफ उससे मिलने के लिए जेल में जाती है तो वहाँ के स्टाफ मेंबर उसे कपड़े उतारने के लिए कहता है। सिचुएशन को देखते हुए ये लड़की इन दोनों के सामने अपने कपड़े उतार देती है। आखिर ये दोनों इस लड़की के कपड़े क्यों उतारते हैं? इस मूवी की शुरुआत में हम कैली नाम की एक लड़की को देखते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर उसका हस्बैंड रे आकर उसको सरप्राइज करता है। रे को देखकर कैली बहुत ही खुश होती है। अब ये दोनों गाड़ी में बैठकर अपने घर के लिए निकलने ही वाले थे, लेकिन तभी एक फरारी कार में दो बदमाश आते हैं। अब ये दोनों कैली को छेड़ने लगते हैं, लेकिन रे इन दोनों को इग्नोर करके यहाँ से जाने लगता है। लेकिन तभी एक बदमाश रे के गाड़ी के पास आ जाता है और वो कैली के पास आकर अपना पैंट खोल देता है। ये देखकर रे को गुस्सा आ जाता है और वो उन दोनों को पीटने लगता है, लेकिन तभी उनमें से एक अपनी चाकू निकाल लेता है और वो रे को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन रे उसे एक पंच मारता है जिससे वो नीचे गिर जाता है और उसके हाथ में जो चाकू था वो उसी के पेट में लग जाता है, जिससे उसकी मौत हो जाता है। इस घटना के कारण अब रे को दो साल के लिए जेल जाना पड़ता है। अब हम उस बदमाश के माता-पिता को देखते हैं जो कि बहुत ही अमीर होता है और वो जेल के ऑफिसर को बहुत सारा पैसा खिलाता है और कहता है रे को यहाँ पर बिल्कुल भी शांति नहीं मिलना चाहिए। अब हम इधर जेल के सीनियर ऑफिसर विलियम को देखते हैं जो कि रे को जेल के कायदे और कानून के बारे में समझा रहा होता है। अब जेल में एक मैक्सिकन बॉय रे से पंगा लेने लगता है। इन दोनों को देखकर मैजन गैंग का टीम वहाँ पर आ जाता है और वो रे को बचा लेता है। अब हमें इसी जेल में एक डेविड नाम के आदमी को दिखाया जाता है। दरअसल डेविड ने बैंक लूटने के चक्कर में कुछ ऑफिसर को गोली मार दिया था, इसी के कारण डेविड को उम्र कैद की सजा हुआ है। अब हम दो करेक्ट ऑफिसर को देखते हैं जो रे की सेल की तलाशी ले रहा होता है, लेकिन तभी उसे रे की वाइफ का फोटो मिल जाता है और वो उसे देखकर दोनों करेक्ट ऑफिसर उसके बारे में गंदे गंदे कमेंट करने लगते हैं। ये देखकर रे को काफी ज्यादा गुस्सा आता है, लेकिन तभी वहाँ पर एक और ऑफिसर आ जाते हैं। उस ऑफिसर को देखकर रे किसी तरह से अपना गुस्सा शांत करता है। अब हमें रे की वाइफ को दिखाया जाता है जो रे से मिलने के लिए यहाँ पर आई थी, लेकिन रे अपने सब सिचुएशन को भूलकर वो कैली को बताती है कि वो यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। लेकिन तभी दोनों करप्ट ऑफिसर रे को यहाँ से जाने के लिए कहता है। अब रे यहाँ से जाने लगता है, लेकिन तभी वो देखता है कि एक जायंट गे कमजोर आदमी को काफी बुरी तरह से पीट रहा है। ये देखकर रे उस कमजोर आदमी को इस गे से बचा लेता है, लेकिन तभी वहाँ पर कुछ ऑफिसर भी आ जाते हैं जिस वजह से ये लड़ाई रुक जाता है। अब रात में ये गे फिर से उस लड़के के पास जाता है जिसको ये पीट रहा था और यहाँ पर आकर इस लड़के के साथ काफी गंदी गंदी हरकतें करता है। अब अगले दिन कैली रे से मिलने के लिए आती है, लेकिन ये दोनों करप्ट ऑफिसर कैली से कहते हैं कि वो रे से नहीं मिल सकती है, अगर वो रे से मिलना चाहती है तो उसे हम दोनों के लिए कुछ करना होगा। ये कहकर ये दोनों अब कैली को कपड़े उतारने के लिए कहते हैं। ये सुनकर कैली तो पहले मना करती है, लेकिन उसे किसी भी तरह रे से मिलना था, इसलिए वो इन दोनों ऑफिसर की बात मान लेती है। अब कैली एक एक करके अपने कपड़े उतारने लगती है। अब ये दोनों करेक्ट ऑफिसर कैली की पूरी बॉडी को देखते हैं। अब ये दोनों ऑफिसर रे के पास आकर उसे कैली की वीडियो दिखाते हैं जिसमें उसने उसके कपड़े उतारे थे।
ये देखकर रे को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो कैली से मिलता है और इस बात पर वो कैली को ही ब्लेम करने लगता है। कैली उसे समझाने की काफी कोशिश करता है, लेकिन रे उसकी एक भी बात सुनना नहीं चाहता था। जब कैली उदास होकर यहाँ से जाने लगती है तभी रे को अपनी गलती का एहसास होता है और वो कैली से गले लगकर उससे माफी मांगता है। और दूसरी तरफ हमें उसी कमजोर आदमी को दिखाया जाता है जो जायंट गे को काफी बुरी तरह से मार रहा होता है, क्योंकि गे ने जो इस लड़के के साथ किया था वो बहुत गलत था। गे के मरने के बाद दोनों करप्ट ऑफिसर और वार्डन का दिमाग चलने लगता है। अब ये तीनों एक प्लान बनाते हैं कि क्यों ना इस केस में रे को फंसा दिया जाए। इसके बाद दोनों करप्ट ऑफिसर रे के पास जाते हैं और उससे जबरदस्ती हथियार पर फिंगरप्रिंट्स लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी ऑफिसर विलियम आ जाता है और वो रे को बचा लेता है। अब विलियम रे के पास जाता है और वो उससे कहता है कि वो ये रे के साथ ठीक नहीं कर रहा है। अब अगले दिन मेजन गैंग रे को उकसाने के लिए एक बच्चे को उसके पास भेजता है, लेकिन इस लड़के को ये सब करना ठीक नहीं लगता है, इसलिए ये लड़का रे को बिना कुछ कहे यहाँ से चला जाता है। ये बात मेजन गैंग के लीडर को कुछ ठीक नहीं लगता है। अब रात में मेजन गैंग उस लड़के के सेल में जाकर उसे मार देता है, क्योंकि उस लड़के ने उसकी बात नहीं मानी थी और इस हत्या का सारा इंजाम मेजन गैंग रे पर डाल देता है। रे अब बहुत सहन कर चुका था। वो अगले दिन मेजन गैंग के पास जाता है और वो उसके लीडर से फाइट करने के लिए उसे चैलेंज करता है। अब मेजन गैंग भी रे से फाइट करने के लिए तैयार हो जाता है। इस फाइट में रे मेजन गैंग के लीडर को काफी बुरी तरह से पीटता है। जीतने के बाद रे डेविड के पास जाकर उससे गले लगता है और वो सभी से कहता है कि आज से कोई भी गैंग इन सबको परेशान नहीं करेगा। लेकिन तभी मेजन गैंग के लीडर के पास कोई चाकू फेंक देता है और मेजन गैंग उस चाकू से रे को मारने वाला था, लेकिन तभी डेविड घूम जाता है और वो चाकू सीधा डेविड को लगता है। यहाँ पर मेजन ने रे के साथ चीटिंग की थी, इसलिए रे के ग्रुप का एक लड़का आकर मेजन को काफी बुरी तरह से मार देता है। विलियम अब रे को अरेस्ट करके वार्डन के पास लेकर जाता है। रे वार्डन के पास जाकर उसे कहता है कि उसने मेजन को मार दिया है, अब वो जिंदगी भर यहाँ पर जेल में सड़ेगा। तभी रे वार्डन से पूछता है कि आखिर वो ये सब उसी के साथ क्यों कर रहा था। तभी वार्डन कहता है कि उस बदमाश के पिता ने उसे काफी सारा पैसा दिया था ताकि वो रे को उम्र कैद की सजा दिला पाए। इसके बाद रे हंसकर अपने पॉकेट में से एक फोन निकालता है और इस फोन में रे ने वार्डन की सारी बात रिकॉर्ड कर ली थी। जी हाँ, और इस काम में रे का साथ ऑफिसर विलियम दे रहा था। अब वार्डन और दोनों करप्ट ऑफिसर को पुलिस अरेस्ट कर लेता है। अब जेल के हॉस्पिटल में रे डेविड से मिलने के लिए आता है। अब डेविड रे को बताता है कि उसने जो बैंक लूटा था वो सारे पैसे कहाँ हैं। पैसों का ठिकाना बताने के बाद डेविड कहता है कि उसमें से कुछ पैसे वो उसकी बेटी को भी दे दे। अब ऑफिसर विलियम रे को जेल के बाहर छोड़ने के लिए आते हैं, जहां पर कैली रे का कब से इंतजार कर रही थी। अब अगले दिन रे और कैली एक लड़की के पास जाते हैं, जहां पर वो उसे कुछ पैसे देते हैं। दरअसल ये लड़की कोई और नहीं बल्कि डेविड की बेटी थी। अब ये दोनों हस्बैंड वाइफ खुशी से अपनी लाइफ एंजॉय करने के लिए निकल जाते हैं। इस मूवी में ये बताने की कोशिश की गई है कि कैसे पल भर में जिंदगी बर्बाद हो सकता है, जैसा कि रे के साथ हुआ। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाता है।